नमस्कार दोस्तों पेल्टेक्स में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस क्लास में आपको यूपी टुपलसी वीडियो और एकचाम 2022 के लिए घटना चक्र टो सीरीज का प्राक्टिस से तीसरा लेकर आया हूँ और इस प्राक्टिस सेट के सामान जानकारी के 50 महात्पून प्रसनों को इस क्लास में देखने वाले हैं दोस्तों इसके पहले दो प्राक्टिस सेट गटना चक्र के कम्प्रेट करा दिये गए हैं यदि आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ पे जाके देख सकते हैं दोस्तों इस क्लास का न प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों आये शुरू करते हैं आज के इस क्लास के question number 101 से निमलिकित में से कौन सा बहुत पवितर इस्थल निरंजना नदी पर इस्चित था तो दोस्तों इस question का आपको right answer देना है तो इस question का right answer हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option A बोध गया में स्थित है अगला question question number 102 बुद्ध को परनिर्वान कहां प्राप्त हुआ था तो दोस्तों इस question का right answer option B हो जाएगा कुशी नगर अगला question question number 103 अलाई दर्वाजा किस बिसुबरासत इस्थल में है तो दोस्तों इस question का आपको right answer देना है तो इस question का right answer option C हो जाएगा कुटुब मिनार अगला question question number 104 भारत पर तैमूर ने किस वर्स आकरमण किया था तो भारत पर तैमूर ने 1398 में आकरमण किया था option D इस question का right answer हो जाएगा अगला question question number 105 किस शासक ने भारत में तुगलक वंस की निव रखी थी तो इस question का दोस्तों इहाँ पर right answer option B हो जाएगा गयासु दिन तुगलक अगला question question number 106 सेरिंग पलनम की लड़ाई में अंग्रेजों ने किसे पराजित किया था तो इस question का दोस्तों इहाँ पर right answer option C हो जाएगा टीपू सुल्तान अगला question question number 107 बंबई से थाने तक भारत में पहली यात्री टेन किस वर्स चली थी तो दोस्तों इस question का answer आप सभी पर बनता होगा तो इस question का right answer option C हो जाएगा 1853 अगला question question number 108 भारत के गवर्णर जनरल लाड बिलियम बेंटिंग ने सती पर्था को समाप्त करने है तो इस question का दोस्तों right answer option C हो जाएगा 1859 में अगला question question number 109 समवैधाने को अप्चारों का अधिकार के तहत आता है तो इस question का दोस्तों हापे right answer option A हो जाएगा मौलिक अधिकार अगला question question number 110 मार्स 2019 को प्लब्द जानकारी के अनुसार भारती समिधान में कितने मौलिक करतब है तो इस question का दोस्तों हापे right answer option D हो जाएगा 11 मौलिक करतब है अगला question question number 111 भारत के समिधान के अनुसार राष्टपती के पास अध्य देश जारी करने की शक्ती है तो इस question का दोस्तों यहापे right answer अनुचेद 120 हो जाएगा भारत के समिधान के अनुचेद 120 के अनुसार राष्टपती के पास अध्य देश जारी करने की शक्ती है अगला question, question number 112 भारत में राटपत अपना कारिकाल पूरा होने के पहले अपना त्याग पत्र किसको सौंपते हैं तो इस question का दोस्तों यहाँ पे right answer, option B हो जाएगा उपराटपत को अगला question, question number 113 निमलिकित में से काउंसी घाटी हिमाले परवस अंकला में इस्तित नहीं है तो आपको बताना है दोस्तों, दिये गए options में से तो इस question का right answer, option D हो जाएगा, अराकू इसका सही जवाब हो जाएगा अगला question, question number 114 मेघाले पठार की सबसे उची चोटी काउंसी है तो मेघाले पठार की सबसे उची चोटी दोस्तों हो जाएगी option D इसका सही जवाब है, शिलांग चोटी है अगला question, question number 115 कारा कोरम परवस अंकला में सबसे उची चोटी काउंसी है तो इस question का राइट अंसर option B हो जाएगा केटू, गौडबेन आस्टिन अगला question दोस्तों question number 116 निमलिकित में सबसे काउंसी भूम किसी भी देश के स्वामित में नहीं है तो इस question का राइट अंसर दोस्तों option B हो जाएगा अंटार्क्रिका अंटार्क्रिका भूम पर किसी भी देश का स्वामित नहीं है वर्स 1969 में संपन अंटार्क्रिका टीटी के तहट अंटार्क्रिका चेतर का उपियो केवल वैग्यानिक तेथा सांति पूर्ड उद्दे सेट किया जा सकता है अगला question, question number 117 महादीप जिसे अंटार्क्रिका जाता है अगला question, question number 118 यूरोप के उचितम परवत सिखरों में से एक माउंट अलबुरुस कहां परिश्थित है तो इस question का दूस्ते हैं पर राइट अंटार्क्रिका जाता है अप्सन C हो जाएगा, रूस माउंट अलबुरुस परवत सिखर रूस में स्थित है यह काकेसस परवत की सर्वत चोटी है यह यूरोप का सबसे उचा परवत है अलबुरुस परवत एक सांत ज्वाला मुखी है काकेसस परवत एसिया और यूरोप महादीप की सीमा पर इस्थित है अगला कोशिया निमि लिखीत में से काउन सा भारती अर्थवयोस पर अर्थवयोस पर ब्रस है तो इस question का right answer option A हो जाएगा क्रसी अगला question, question number 121 वस्तयों सेवा कर, GST भारत में 1 जुलाई की सन को पेस किया गया था तो इसका right answer option C हो जाएगा 2017 GST भारत में 1 जुलाई 2017 को पेस किया गया था, ध्यान रखेगा अगला question, question number 122 उत्तर प्रदेश का सहरनपूर सहर निमली खित किस कला और सिल्फ के लिए 200 प्रसिद्ध है तो इस question का दोस्तों यहाँ पे right answer option C हो जाएगा लकडी पर नकासी अगला question, question number 123 उत्तर प्रदेश के किस सहर को ceramic city कहा चाता है तो इस question का right answer option D हो जाएगा दोस्तों, खुर्जा उत्तर प्रदेश का खुर्जा सहर, बुलन सहर, जिला ceramic उद्धो के लिए प्रसिद्ध है इसलिए खुर्जा को ceramic city के नाम से भी चाना चाता है अगला question, question number 124 उत्तर प्रदेश में पर right answer option A हो जाएगा अगला question, question number 126 उत्तर प्रदेश किस कढ़ाई के कढ़ाई सहली के लिए बिशो प्रसिद्ध है तो option C right answer है चिकन कारी अगला question, question number 127 उत्तर प्रदेश का कौन से सहर चिकन कारी साडियां, नामक सुन्दर कढ़ाई वाली साडियों के लिए प्रसिद्ध है तो इस question का यहाँ पे right answer दोस्तों, option B हो जाएगा लखनव question number 128 निमलिखित में से कांच सा इस्थान कांच की चूडियों और कांच से बनी वस्तों के उत्पादन के लिए जाना जाता है तो इस question का दोस्तों, right answer option B हो जाएगा फिरोजाबाद उत्र पिर्सका फिरोजाबाद साहर कांच की चूडियों और कांच से बनी वस्तों के उत्पादन के लिए जाना जाता है इसे सुहाग नगरी और चूड़ी नगरी के नाम से भी जाना जाता है अगला question, question number 139 Chrome, Safari और Opera के बीच क्या समानता है ये सभी क्या है तो इस question का right answer option A हो जाएगा दोस्तों विब बिचरक, विब ब्राउजर्स है अगला question, question number 139 crawling, indexing और ranking सब्द किस्से समान दित है तो इस question का right answer option B हो जाएगा दोस्तों खोजी इंजन, surge इंजन से अगला question, question number 139 Microsoft Word फाइल में किलिप बोर्ड की समागरी को पेस्ट करने के लिए किस की बोर्ड shortcut का प्रूख किया जाता है तो दोस्तों इस question का right answer option B हो जाएगा control plus B का प्रूख किया जाता है अगला question, question number 139 जब Microsoft Excel वर्क सीट के प्रकोस्टों में संख्या प्रविष्ट की जाती है तो वे पूर्व निर्धारित इस्थिती द्वारा होती है तो इस question का दूस्तों आपर right answer option C हो जाएगा दाई और संरेखित होती है अगला question, question number 133 MS PowerPoint में आपको एक विशय से समस्थ संरूपण को कॉपी करने और इसे दूसरे विशय में प्रयोग करने में सहता प्रदान करता है तो आपको इसका right answer देना है दोस्तों तो MS PowerPoint में format painter आपको एक विशय से समस्थ संरूपण को कॉपी करने और इसे दूसरे विशय में option भी हो जाएगा दूती सेंडी का उत्तो लग है अगला question question number 135 जी का मान नियूंतम होता है तो जी का मान दोस्तों बताने है आपको कहां पर नियूंतम होता है तो जी का मान नियूंतम बिस्वत रेखा पर होता है और अधिक्तम की अगर हम बात करें तो उत्तर ही धुरू पर होता है अगला question, question number 136 निमलिकित में से काउन एक thermosetting plastic है तो दिये गए options में दोस्तों आपको right answer का chain करना है तो इसका सही जौब हो जाएगा option B, WK light अगला question, question number 137 तो इस question का राइट answer option C हो जाएगा, पारा इसका सही जवाब है पारा को quick silver, तो इसका परमाण कुर्मांक 80 है यहाँ प्रकत में अल्प मात्रा में पाजाता है, इसका मुख अईसक सिनेबार है यहाँ कमरे के ताप पर द्रव उस्था में पाई जाने वाली धातू है, ध्यान रखेगा अगला question, question number 137 रक्त किसके माध्यम से गुर्दे में प्रोयस करता है तो रक्त ब्रक धमनी के माध्यम से गुर्दे में प्रोयस करता है इस question का right answer option B हो जाएगा अगला question, question number 149 रक्त इसकंदन विकार किसकी कमी के कारण होता है तो इस question का दोस्तों यहाँ पे right answer option B हो जाएगा फिलो क्यून फिलो क्यून की कमी से रक्त इसकंदन विकार होता है फिलो क्यून बिटामिन के का रसानिक नाम है बिटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है अगला question question number 140 मानोपलीहा नियंतित करता है तो मानोपलीहा इन में से क्या नियंतित करता है दिये गया options में आपको चैन करना है दोस्तों तो इस question का right answer option A हो जाएगा रक्त आयतन नियंतित करता है अगला question, question number 141 जुलाई 2022 में कौन से जिला देश का पहला हर घर जल प्रमारी जिला बन गया है तो इस question का दूस्तों यहां पे right answer हो जाएगा option B, बुरहान पुर, इसका सही ज़ाब है जुलाई 2022 को मद प्रदेश का बुरहान पुर जिला देश का पहला हर घर जल प्रमारी जिला बन गया है इस जिले के सभी 254 गाउं के ग्रामीड घरों में करयात्मक घरेलू नल कनेक्शन को उपलब्द कराएगा है ध्यान लखिएगा अगला question, question number 142 अगस्त 2022 में कौन से देश मासिक धर्म उत्पाद निशुल उपलब्द कराने वाला विशुका पहला देश बन गया है तो इस question का यहाँ पे right answer option D हो जाएगा इसकॉट लैंड अगला question, question number 143 अगस्त 2022 में आशियान भारत विदेश मंत्रियों की बैठक कहां आयुजित हुई तो दोस्तों यहाँ पे इस question का right answer option D हो जाएगा नोम पेंड में अगला question, question number 144 अगस्त 2022 में भारत की किस संस्ता दोरा भारत का पहला manufacturing बे निर्मार इंडेक्स फंड जारी किया गया है तो इस question का right answer option C हो जाएगा नवी mutual fund अगला question दोस्तों, question number 145 जुलाई 2022 में किस राज में एक नए कर्म जिरी अभ्यारन का अगठन किया गया है तो जुलाई 2022 में मदपरदेश में पेंच टाइगर रिजर्व के सीवावरती चेतर को सामिल करके एक नए कर्म जिरी अभ्यारन का अगठन किया गया है और यहाँ इस परदेश का 24वा अभ्यारन होगा इस अभ्यारन में सिवनी जिले का चेतर सामिल है अगला कोशन कोशन नमर 146 अगर 2022 में किस भारती महिला ने वर्ड वूमेन एंट्रे प्रेवर्ण प्योर्स अवार्ड जीता है तो इस कोशन का दूस्तर यहाँ पे राइट अंसर हो जाएगा ओप्सन ए संगीता अभ्यान इसका सही जवाब है अगला कोशन कोशन मर 147 उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान दौरा वर्स 2021 का सुबद्र कुमारी चौहान बाल साहित समान के से प्रदान करने की गोशड़ा की गई है तो इस कोशन का राइट अंसर हो जाएगा दूस्तों है पे इस कोशन का दूस्तों है पे राइट अंसर की अगर हम बात करें आप्सन C हो जाएगा बिमला अरस्तोगी को इसका सही जवाब है अगला कोशन कोशन नमबर 148 बर्मिंगम यूके में आयोजित 22 में राष्ट मंडल खेल 2022 में किर देश की तेराक एमा मैक योन ने सबसे अधिक आठ पदक जीते हैं तो इस कोशन का दूस्तों यहाँ पे राइट अंसर अंसर अप्सन भी हो जाएगा आस्ट्रेलिया अगला कोशन कोशन नमबर 149 जव विवित्ता का अर्थ है तो दोस्तों आपको बताना है जव विवित्ता का इन में से कौन सा अर्थ होगा दिये गए अप्सन में आपको चैन करना है दोस्तों तो इस कोशन का राइट अंसर अप्सन C हो जाएगा एक निर्धारिच चेत्र में विभिन प्रकार के पादप यूँ जनतू अगला कोर्शन कोर्शन नमबर 150 पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में ब्रद्धी होती है तो इस कोर्शन का राइट अंसर आप्शन बी हो जाएगा कार्बन डाई अकसाइड के कारण दोस्तों सामन जनकारी के 50 कोर्शन कम्प्रीट हो गए हैं और आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक की लेना वसकार जाहिन धन्यवाद